आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा एक ऐसा Amazon AI tool जो मल्टीपल कॉम्पिटिटर्स को कंपेयर कर सकता है, थाउजेंड्स ऑफ रिव्यूज को एनालाइज कर सकता है, आप अपनी लिस्टिंग को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, अपने कस्टमर को समझ सकते हैं, कौन है वो, किसके लिए प्रोडक्ट परचेज कर रहे हैं, क्यों परचेज कर रहे हैं, ऐसा क्या है आपके प्रोडक्ट में जो उन्हें पसंद आ रहा है, क्या है जो पसंद नहीं आ रहा है, एंड मच मोर। मेरा नाम है सौरभ, आप देख रहे हैं AMAZING MARKETER। Let's learn something new today. इस Amazon AI tool का नाम है Shulex। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है and you will also get exclusive 20% discount अगर आप अपग्रेड करते हैं तो। लेकिन फ्री वर्जन में भी अमेजिंग फीचर्स हैं। हाँ, अगर आप मेरी तरह डिटेल्ड एंड एक्स्ट्रा एनालिटिक्स देखना चाहते हैं तो पेड वर्जन ले सकते हैं। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप पर और दिखाता हूं इस AI tool को कैसे यूज करना है स्टेप बाय स्टेप। और हाँ, वो लाइक बटन दबा देना। तो इस पूरे Shulex ai को हम तीन पार्ट्स में ब्रेक करके समझेंगे। पहला पार्ट है Shulex Chrome extension, दूसरा पार्ट है AI chatbot और तीसरा पार्ट है shulex VOC dashboard. तो let's start with Chrome extension. तो सबसे पहले हमें इस वेब पेज पे आ जाना है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप उस पर सिंपली क्लिक करके यहाँ पे आ सकते हैं। And now we have to click on add to Chrome. And इसको इंस्टॉल करने के बाद आप देखेंगे कि ऊपर क्रोम पे यहाँ पे एक आइकन आ जाएगा Shulex का, तो you can go ahead with it and we are done with it. And इसके बाद हमें क्या करना है, हमें अमेजॉन डॉट इन पे जाना है। हम इंडिया मार्केट प्लेस की बात कर रहे हैं, लेकिन the best part about this AI tool is कि ये बहुत सारी मार्केट प्लेसेस पे काम करता है, यूएस, यूके, जापान, मतलब ऑलमोस्ट हर मार्केट प्लेस में ये काम करता है। And the good part about is कि ये जो लिस्टिंग आपको एनालाइज करके देगा या रिव्यू एनालिसिस करके देगा या डेमोग्राफिक्स के बारे में बताएगा या यूजेस के बारे में बताएगा, कस्टमर्स के बिहेवियर के बारे में बताएगा, ऐसा AI tool मैंने अभी तक नहीं देखा है। एंड नो डाउट इतनी इंसाइटफुल जो इन्फॉर्मेशन मिलती है उसका अगर सही तरीके से यूज़ किया जाए तो आप नो डाउट आराम से पेज वन पे आ सकते हैं या हो सकता है टॉप थ्री पोजीशन पे या रैंक वन भी आ सकते हैं। So now let's check this tool step by step. तो मैं अमेजॉन डॉट इन पे आ चुका हूँ एंड लेट्स सेलेक्ट, मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ वाटर बॉटल वन लीटर। तो हमारा वाटर बॉटल वन लीटर का पेज लोड हो चुका है। तो आप देखेंगे इस पेज पे Shulex का एक आइकन आ गया है, प्लस लगा के रिव्यू एनालिसिस। तो ये बटन क्या करता है, ये बेसिकली इस पेज पे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उन सबको एनालाइज करेगा एक साथ और फिर आपको एक आउटकम देगा। तो जब हम उस पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे ये एक छोटा सा विंडो पॉपअप आ गया है और यहाँ पे इस पेज पे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो सब मेरे पास आ चुके हैं। ठीक है, मैं इस लोड मोड पे क्लिक करूंगा तो जितने और प्रोडक्ट यहाँ पे लोड होते चलेंगे। तो इस तरीके से आप और भी प्रोडक्ट्स लोड कर सकते हैं। But we have to understand one thing कि हमारे लिए सारे प्रोडक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। तो लेट सपोज अगर मैं कोई वाटर बॉटल लॉन्च करना चाहता हूँ एक लीटर की, और मुझे ये देखना है कि कौन-कौन से ब्रांड्स हैं या कौन-कौन से ऑलरेडी एग्जिस्टिंग प्लेयर्स हैं जो बहुत अच्छा कर रहे हैं इस मार्केट में। तो मुझे सिर्फ उनसे ही लर्निंग लेनी है और उन्हीं के पॉजिटिव और नेगेटिव्स को देखना है सो that मैं अपना प्रोडक्ट लॉन्च कर पाऊँ। ठीक है, तो मान लेते हैं आ, सोलारा ले लेते हैं, बोल्ड फिट ले लेते हैं, Cello is a big name क्योंकि सेलो पे अभी हमने देखा है उस पर ग्यारह हज़ार से ज़्यादा रिव्यूज़ हैं and Milton is another a big company जो बहुत बड़ा नाम है वाटर बॉटल में। तो हमने ये चार ले ली है एंड इसके बाद हम क्रिएट रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे। It will take few minutes. तो बेसिकली क्या हो रहा है यहाँ पे, जो एआई है वो पूरा डेटा कलेक्ट कर रही है। तो जितने भी रिव्यूज़ हैं, जितना भी कस्टमर डेटा है, कस्टमर कहाँ यूज़ कर रहे हैं, तो आपको बहुत ही मतलब अमेजिंग सी चीज़ें दिखेंगी अभी अंदर जब आप सिस्टम में जाएंगे, जब तक ये डेटा कलेक्ट कर रहे हैं। And the best part about this Shulex AI, ये चैट जीपीटी फोर पे बेस्ड है, उससे नीचे लो वर्जन को यूज़ नहीं करता है। ये जो पेड वर्जन है चैट जीपीटी का, उसकी एपीआई को यूज़ करता है टू एनालाइज द डेटा. तो हमें बहुत ही रियल टाइम में डेटा मिल रहा है, ऐसा नहीं है कि बहुत ऑब्सोलीट या आउटडेटेड डेटा मिल रहा है। So this is actually a real time data. तो it will take time, few seconds, minutes. तो हमारी रिपोर्ट क्रिएट हो चुकी है and when we click on view report, तो आप देखेंगे कि shulex का जो डैशबोर्ड है वो ओपन हो चुका है। तो अभी हम देख सकते हैं कि जो हमने चार प्रोडक्ट सेलेक्ट किए थे वो उनकी जो कंसोलिडेटेड रिपोर्ट है उसकी जितनी भी इंसाइट्स हैं वो यहाँ पे आ चुके हैं। जैसे कॉम्पिटिटिव एनालिसिस हो गया, रिव्यूज हो गए, कस्टमर सेंटिमेंट हो गया and all this kind of stuff. तो जैसा मैंने वीडियो के शुरू में बताया था कि इसको हम जब shulex VOC को डिस्कस करेंगे जो कि थर्ड पार्ट है, तब मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कैसे हमें स्टडी करना है, यहाँ से कैसे इंसाइट्स निकालने हैं। तो इस तरीके से जब आप प्रोडक्ट सर्च करते हैं, जो सर्च रिजल्ट्स आते हैं उसमें से जो भी प्रोडक्ट आपको लगते हैं कि आप इनसे कॉम्पीट करने वाले हैं या कोई सिमिलर प्रोडक्ट लॉन्च करने की सोच रहे हैं, तब आप इस रिपोर्ट को जनरेट कर सकते हैं। Okay, now coming back to the Chrome extension part. तो Chrome Extension पार्ट में वहां से हमने रिपोर्ट जनरेट कर ली थी सर्च रिजल्ट पेज से, लेकिन जब आप कोई प्रोडक्ट सेलेक्ट करते हैं तो आपने देखा था Cello S two stainless steel water bottle, इसको हमने सेलेक्ट किया था आ, अपने कॉम्पिटिटिव एनालिसिस के लिए। तो मैंने उसी प्रोडक्ट को खोल लिया है, तो हम उसके लिस्टिंग डिटेल पेज पे आ गए। ठीक है, लिस्टिंग डिटेल पेज आप सबको पता है ऐसे ही होता है, हमारा टाइटल होता है, इमेज होती है, bullet point and so on. तो यहाँ पे आप एक नई चीज और देखेंगे कि जब आप Chrome Extension इंस्टॉल करके रखेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा shulex का एक टूल अपीयर हो गया। ठीक है, तो आप देखेंगे यहाँ पे Shulex chatgpt for Amazon लिखा हुआ है एंड इसके बाद यहाँ पे एसी नंबर आ रहा है। किचन, होम एंड किचन में ये वन ट्वेंटी एट्थ रैंक है इसकी और वाटर बॉटल में ये सेवेंथ नंबर पे। ठीक है, ये प्रोडक्ट मैंने इसलिए लिया है क्योंकि अभी अगर हम वाटर बॉटल लॉन्च करना चाहते हैं तो we need as much data as we can have. तो अभी आप देखोगे इस पे ग्यारह हज़ार से ज़्यादा की रेटिंग्स है, तो ऑब्वियसली इसके जितने भी पॉजिटिव्स होंगे नेगेटिव्स होंगे इस बॉटल को लेके बहुत ज़्यादा डिटेल में होंगे और it's good to have it. तो अब क्या करते हैं कि इस बॉटल का रिव्यू एनालिसिस करते हैं। तो रिव्यू एनालिसिस करने के लिए बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे अगर आप होवर करोगे तो रिव्यूज 1945 लिखा हुआ है, तो आप देख सकते हो कि इसकी रेटिंग्स हैं 11,323 और रिव्यूज इसको मिले हैं 1945, ठीक है। एंड इसके बाद हम रिव्यू एनालिसिस पे क्लिक करेंगे। तो रिव्यू एनालिसिस पे क्लिक करने के बाद कुछ टाइम लगेगा यहाँ पे डेटा फिल होने के लिए, और बहुत ही अमेजिंग डेटा आता है इस ai tool से। आई आई हाईली रिकमेंड कि आप ये टूल ज़रूर यूज़ करें अगर आप अमेजॉन सेलर हैं, क्योंकि इससे वो इंसाइट्स मिलते हैं जो एज अ ह्यूमन हम इतना सारा डेटा एनालाइज नहीं कर सकते। अगर 1900 या 2000 भी रिव्यूज़ हैं या किसी टूल्स के 5000 या 10000 रिव्यूज़ भी देखे हैं हमने किसी किसी प्रोडक्ट के, तो उनको रीड करना, एनालाइज करना बहुत आसान काम नहीं है अनटिल अनलेस आपके पास बहुत सारा टाइम हो। And but this is something कि जहाँ पे कंसोलिडेटेड एक जगह आपको ये पूरा डेटा मिल जाता है। तो ये लोड हो रहा है, okay, and this whole data has been populated. तो अभी आप देखोगे सबसे पहले है कस्टमर प्रोफाइल। कस्टमर प्रोफाइल का मतलब है मेल और female, who, when, where, what. मतलब जो ये बॉटल है, ये बॉटल लोग किसके लिए खरीद रहे हैं, हु, कौन खरीद रहा है, सेल्फ, खुद खरीद रहे हैं, स्टूडेंट्स खरीद रहे हैं, वर्किंग प्रोफेशनल, किस टाइप के लोग हैं जो इस बॉटल को खरीद रहे हैं। When, when से मतलब है वो कहाँ पे यूज कर रहे हैं, यहाँ पे वो पूरे दिन यूज कर रहे हैं, वो ट्रैवल में यूज कर रहे हैं, वर्कआउट मतलब जिम वगैरह में यूज कर रहे हैं, and all this kind stuff. कहाँ पे यूज कर रहे हैं, होम, घर पे यूज कर रहे हैं, आउटडोर में यूज कर रहे हैं, ऑफिस में यूज कर रहे हैं। किस टाइप का यूज है, पर्पस क्या है, रेगुलर यूज है, ट्रैवल है, फ्रिज में रखने के लिए यूज कर रहे हैं, and all this kind of stuff. Okay, cool. इसके बाद आप देखेंगे प्रॉज क्या है, क्या क्या बेनिफिट्स हैं, क्या क्या पॉजिटिव थिंग है इस बॉटल्स के, इस प्रोडक्ट के। तो ड्यूरेबिलिटी अच्छी है, लोगों को काफ़ी पसंद आ रहा है, कस्टमर अप्रिशिएट कर रहे हैं। उसके बाद लीक प्रूफ है, which is also a good thing. आप ओवर करेंगे तो इस तरीके से पूरा रिव्यू भी आ जाएगा। क्वालिटी पंद्रह परसेंट, साढ़े पंद्रह परसेंट लोगों ने अच्छा बताया, and all this kind of stuff. उसके बाद हम यूजेस सिनेरियो देखेंगे। यूजेस सिनेरियो क्या है, जनरल यूज हो रहा है, आउटडोर यूज हो रहा है, फ्रिज में यूज हो रहा है, water bottle and all this kind of stuff. Similarly कुछ लोगों ने क्वालिटी पे इशू उठाया है, स्मेल आ रही है या टेस्ट अच्छा नहीं है, कैप की जो क्वालिटी है वो अच्छी नहीं है, पेंट की क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो इस तरीके से इसके नेगेटिव फैक्टर्स हैं। कस्टमर की एक्सपेक्टेशन क्या है वो भी आपको पता चल जाती है कि वो आ रही है बॉटल में यूज़ करने पे लीकेज है, रस्ट लग रही है, स्क्रैचेस हैं, कलर फीड हो रहा है, अगेन लीकेज है, अपीयरेंस जो कोटिंग है वो पील ऑफ हो रही है, हैवी है यूज़ करने के लिए। मोटिवेशन क्या है परचेज के, परचेज के मोटिवेशन में क्वालिटी बहुत अच्छी है, ड्यूरेबिलिटी है, लीक प्रूफ है, and all this kind of stuff. तो अभी आपको लग रहा होगा कि इससे मेरा क्या बेनिफिट है एंड ऑल, तो आपको ये समझना होगा कि जब आपको ये चीज़ें पता चल जाती है कि कस्टमर क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, क्या उसे मोटिवेट कर रहा है, तो you can use these things in your listing.
क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं कि listing is your sales pitch. आप वहां पे जब हम किसी शॉप पे जाते हैं तो हम सेल्समैन से बात करते हैं, उनसे सवाल पूछते हैं, लेकिन अमेजॉन लिस्टिंग्स के केस में या ई कॉमर्स के केस में आपसे कोई सवाल नहीं पूछता, वो वहां पे इंफॉर्मेशन देखता है कस्टमर। तो अगर आप उसको बिफोर हैंड ये इन्फॉर्मेशन दे देंगे, ये कीवर्ड्स आपकी लिस्टिंग में होंगे, तो ऑब्वियसली आपकी जो कन्वर्जन के चांसेस हैं वो हाई हो जाएंगे। अब ये तो हो गया रिव्यू एनालिसिस, ये हो गया कि मुझे इस प्रोडक्ट के प्रॉस पता चल गए, कॉन्स पता चल गए, कौन कहाँ क्या यूज कर रहा है, ठीक है। The next is listing optimization. ये बहुत ही इंप्रेसिव टूल है क्योंकि ये क्या करता है, आपकी जो एग्जिस्टिंग लिस्टिंग होती है उनको फर्दर ऑप्टिमाइज करता है, इंप्रोवाइज करता है, जिससे आपके जो सेल्स के चांसेस हैं वो हाई हो जाए। तो when we click on this तो आप देखेंगे यहाँ पे हमारे राइट साइड में कुछ कीवर्ड्स आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे डेटा नहीं आ रहा है क्योंकि we are using a free tool, तो उसके भी कुछ लिमिटेशंस होते हैं। एंड इसके बाद आप जब आएंगे तो यहाँ पे वो कीवर्ड्स और आप इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। अगर आपको लिस्टिंग को फर्दर इंप्रूव करना है उन कीवर्ड के बेसिस पे, तो लेट सपोज अगर आपको जिम बॉटल सेलेक्ट करनी है तो आप जिम बॉटल का वाला कीवर्ड ले सकते हैं, ऑफिस बॉटल सेलेक्ट करनी है तो ऑफिस बॉटल वाला कीवर्ड ले सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं इन दोनों कीवर्ड्स को यूज नहीं कर रहा हूं। मैं ये चाह रहा हूं कि अभी जो एग्जिस्टिंग लिस्टिंग है जिसमें water bottle leak proof और 1 litre is the main keywords, क्या इन्हीं का यूज करके, एग्जिस्टिंग कीवर्ड्स का ही यूज करके हम अपनी एग्जिस्टिंग लिस्टिंग को और बेटर बना सकते हैं। तो इसके लिए हमारे ये कीवर्ड हम सेम रहने देते हैं एंड इसके बाद एआई लिस्टिंग ऑप्टिमाइजेशन पे क्लिक करेंगे। इसे क्लिक करने के बाद आप देखोगे जो अभी लिस्टिंग बनी हुई है वो हमारी लेफ्ट हैंड साइड में आ रही है बिफोर नाम से और आफ्टर में हमारी राइट में आ रही है। तो अभी हमारा टाइटल है Cello H two O stainless steel water bottle 1 litre blue. लेकिन अब आप देखोगे जो एआई ने हमें टाइटल बना के दिया है वो बड़ा ही डिटेल्ड आउट है, उसमें सारे कीवर्ड्स यूज हो रहे हैं। तो आप देखोगे leak proof 1 litre stainless steel water water bottle leak proof 1 litre stainless steel water bottle for office gym home Cello H two and blue. तो यहाँ पे जो ऑफिस जिम होम वाले जो कीवर्ड्स हैं जिनका यूज करके जो हमने देखा था रिव्यू एनालिसिस में, जहाँ पे लोग यूज कर रहे हैं कि कहाँ पे यूज कर रहे हैं, लोगों के क्या खरीदने का मोटिवेशन है, वो सब यहाँ पे एआई ने इंक्लूड कर दिया। इसके बाद आप देखेंगे कि जो बुलेट पॉइंट्स हैं वाफी वो भी काफ़ी चेंज कर दिए हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे कीवर्ड्स आ गए हैं, तो पहले ये कीवर्ड्स आपके लेफ्ट में नहीं थे, एग्जिस्टिंग लिस्टिंग में नहीं थे। तो इस तरीके से आप अपनी लिस्टिंग को और ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। No doubt I would highly recommend कि आप टोटली डिपेंडेंट ना रहें एआई के बेसिस पे एंड थोड़ा सा अपना भी सेंस लगाएं और कोशिश करें कि इन्हीं टर्म्स को अगर और थोड़ा एलेबरेट कर सकते हैं या और इंप्रूव कर सकते हैं तो इट्स वेल एंड गुड। तो ये चीज़ है, ठीक है। एंड uh, ये टूल उनके लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल है कि मैंने देखा है कि बहुत सारे सेलर्स को ना लिस्टिंग बनाने में दिक्कत आती है या उन्हें इंग्लिश लिखने में दिक्कत आती है, मैंने बहुत लोगों को देखा है। तो this tool is like a मतलब ये वरदान है उनके लिए जो कि हेल्प कर सकता है उनकी लिस्टिंग्स अच्छी लिखने में, अच्छी बनाने में। तो definitely give it a try.
Okay, the next is question answer analysis, Q and analysis. इस पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद आप देखेंगे कि एक समराइज्ड रिजल्ट आ गए हैं हमारे पास। क्वेश्चन किस टाइप के लोग जो पूछ रहे हैं वो है, जैसे मटेरियल क्या है तो उसके कीवर्ड्स आ गए हैं, कितनी बार पूछा गया है, छः बार पूछा गया है, टेम्परेचर कितना ये मैनेज कर लेता है, कितना झेल लेता है ये product, hot water, cold water, keep it hot, cold, छः बार पूछा गया। फीचर्स जो पूछे गए हैं, durability and all this kind of stuff. तो इस तरीके से आप अपने प्रोडक्ट के जो आप लॉन्च करने की सोच रहे हैं या एग्जिस्टिंग में चेंज करना चाहते हैं, तो इस तरीके से आप ध्यान में रख सकते हैं कि लोगों के सवाल क्या हैं and you can create your listing accordingly. तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट था shulex Chrome Extension का। सेकेंड पार्ट भी इसी से रिलेटेड है, इसी को हम फर्दर कंटिन्यू करेंगे, which is the second part, जिसमें हम एआई चैटबॉट की बात करेंगे। तो shulex के जब आप एक्सटेंशन पे क्लिक करेंगे तब आपको इस टाइप का एक विंडो खुल जाएगा, ठीक है। तो ये विंडो आपका क्या करता है, ये आप, आप इसमें एआई के साथ चैट कर सकते हैं, उससे सवाल पूछ सकते हैं। तो इसको हम बड़ा कर लेते हैं इस एरो पे क्लिक करके फुल स्क्रीन। तो अब हमारा shulex का जो एआई चैटबॉट है वो ओपन हो चुका है एंड नो डाउट जैसे मैंने बोला है ये चैट जीपीटी फोर को यूज़ कर रहा है, जो कि एक पेड वर्जन होता है एंड बहुत ही रियल टाइम में काम करता है। तो इस तरीके से आप अपने चीज़ों के बारे में पूछ सकते हैं। तो अगर हम वाटर बॉटल का ही एग्जाम्पल कंटिन्यू करें तो हम इससे बोल सकते हैं write five bullet points for one litre water bottle having keywords, make proof, durables, office use, gym use. Let's see क्या देता है ये हमें। तो जो हमने पांच बुलेट पॉइंट मांगे थे बेस्ड ऑन our keywords, वो हमें मिल चुके हैं। तो इस तरीके से आप अपने कीवर्ड निकाल के जो भी लिस्टिंग बनाना चाहते हैं या जो बुलेट पॉइंट्स बनाना चाहते हैं या प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन बनाना चाहते हैं, वो इस चैट एआई चैट का यूज़ करके, एआई चैट बॉट का यूज़ करके आप बनवा सकते हैं, ठीक है। तो इसकी लिमिटेशन यहीं तक नहीं है, आप कुछ भी पूछ सकते हैं इस एआई चैट बॉट से और ये सब कुछ बता देगा। लेट सपोज अगर आपको आ, कोई डिसएडवांटेजेस पूछने हैं, एनीथिंग, मतलब it can give you anything related to products. Next इसी में आप देखेंगे एक सेकंड सेक्शन है आस्क। जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो अब आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें और आ जाती हैं। आप यहाँ पे the beauty of this tool is कि जो लेट सपोज मैं दिखाता हूँ, पहले हम इस डेटा को कॉपी कर लेते हैं। तो ये हमने डेटा कॉपी कर लिया है एंड इस ब्यूटी की क्या बात कर रहा था मैं, ट्रांसलेशन की बात कर रहा था। तो हम ऐसे बहुत सारे सेलर हैं जो ग्लोबल मार्केट प्लेसेस में सेल करते हैं, ठीक है। तो लेट सपोज मैंने ये पांच बुलेट पॉइंट जो हैं इनको मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है एंड मैं इसको फ्रेंच में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, ठीक है। तो I can simply select the French language and submit the button, और आप देखोगे कि इस तरीके से जो आपके बुलेट पॉइंट्स हैं वो फ्रेंच में कन्वर्ट हो गए। तो इस तरीके से अगर आप ग्लोबल सेलिंग करते हैं, आप किसी ऐसे इंटरनेशनल मार्केट प्लेस में सेल करते हैं जहाँ पे इंग्लिश प्राइमरी लैंग्वेज नहीं है, तो आप इस टूल का यूज कर सकते हैं to translate your listing into another language. Okay, next is Amazon keywords. आप, अ, यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन देंगे अपने प्रोडक्ट के बारे में। तो सबसे पहले तो हम लैंग्वेज को इंग्लिश कर लेते हैं एंड, uh, प्रोडक्ट का नाम हम लेते हैं वही वाटर बॉटल। प्रोडक्ट की कैटेगरी आएगी हमारी किचन। फीचर में डाल देते हैं leak proof and let's see क्या कीवर्ड्स आते हैं। तो, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं जो 10 पॉपुलर सर्चेज हैं वो हमें यहाँ पे मिल चुके हैं, ठीक है। तो ये वो हैं कीवर्ड्स जो ज़्यादातर लोग सर्च कर रहे हैं या यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। ये भी फ्री है एंड रिमेंबर ये 8000 पर डे मिलता है। तो, uh, मैं 15 यूज़ कर चुका हूँ, but 8000 is more than enough for a day. आप आराम से यूज़ कर सकते हैं। Okay, the next is listing optimization. ये भी सिंपल सा है, इसमें आप प्लेटफॉर्म डालेंगे तो ये इतने सभी प्लेटफॉर्म्स को सपोर्ट करता है, चाहे वो अमेजॉन हो, Shopify, Walmart and so on. तो आप इसमें अपने हिसाब से वो प्लेटफॉर्म ले सकते हैं। अपने प्रोडक्ट के कीवर्ड्स जो आप चाहते हैं आपकी लिस्टिंग में हो वो आप, आ, डाल सकते हैं। और उसके बाद रिक्वायरमेंट्स आप जैसे डालना चाहते हैं कि ईजी टू सेल, जो भी आपके सेलिंग पॉइंट हैं, जो आपकी यूएसपीज हैं, वो आप इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद जो आपके प्रोडक्ट का टाइटल है जो प्रोडक्ट वो डालें, आपने लिस्टिंग बुलेट पॉइंट्स डालें एंड सेलेक्ट अ लैंग्वेज, जिस भी लैंग्वेज में आपको वो चाहिए। एंड उसके बाद आप सबमिट कर दें तो आपकी जो लिस्टिंग है, एग्जिस्टिंग लिस्टिंग है, वो ये ऑप्टिमाइज करके दे देगा as per your new inputs, ठीक है। The next is listing generator. तो अगर आप कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं या कोई एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट का नया वेरिएशन लॉन्च कर रहे हैं तो उस केस में ये आपको बहुत हेल्प करता है। यहाँ पे आपको सिंपली सेम अपना मार्केट चूज करना है, प्रोडक्ट की कैटेगरी चूज करनी है, कौन से कीवर्ड आप डालना चाहते हैं, उसके फीचर्स जो भी हैं वो आप बताएंगे, ब्रांड नेम एंड और हिट द सबमिट बटन। तो इस तरीके से ये आपकी एक नई लिस्टिंग आपको बना के दे देगा। तो this is the second part of the Shulex AI, जहाँ पे आप इस टूल से बहुत सारे सवाल पूछ सकते हैं, उस अपने एग्जिस्टिंग लिस्टिंग का या न्यू लिस्टिंग के ट्रांसलेशन करा सकते हैं किसी भी इंटरनेशनल लैंग्वेज में, अपने कीवर्ड्स वहाँ से निकाल सकते हैं, लिस्टिंग को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, नई लिस्टिंग जनरेट कर सकते हैं, या कोई भी ऐसा सवाल पूछ सकते हैं जो आपको लगता है कि आपको नहीं पता है तो वो भी आप पूछ सकते हैं, ठीक है। सो now अब मूव करते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, जो कि है shulex VOC डैशबोर्ड। तो आपको याद होगा कि जब हमने अपना प्रोडक्ट रिसर्च शुरू किया था इस एआई को यूज करके, तो हमने वाटर बॉटल सेलेक्ट किए थे, तो वहां पे हमने 4 वाटर बॉटल्स लिए थे just to study them further कि क्या-क्या इसमें हो सकता है।
तो ये वही रिपोर्ट है जिसको हमने कहा था कि हम third part of the video में डिस्कस करेंगे। तो अब वो हम शुरू करते हैं। तो ये वो चार एसिन्स थे जिनको हमने ऐड कर लिया था। तो आप देखेंगे टोटल नंबर ऑफ जो रिव्यू इसने एनालाइज किए हैं वो है 1800। ठीक है, आप चाहो तो इसको एडिट करके यहाँ पे और भी प्रोडक्ट ऐड कर सकते हो, but, uh, I think this is more than enough अभी के लिए, क्योंकि नहीं तो फिर बहुत सारा डेटा होगा, लोड में दिक्कत होगी, वीडियो भी बहुत बड़ा हो जाएगा। तो दैट्स अ केस। तो लेट्स स्टिक टू दिस, क्योंकि मुझे लगता है ये चार बड़े ब्रांड हैं जो सबसे ज़्यादा जिनकी सेल हुई है और इसमें से हमें काफ़ी इंसाइट मिल जाएगा। बाकी आपकी चॉइस है, आप कितने सारे इसमें इनपुट्स डालना चाहते हैं, it's totally up to you. Okay, the first is customer insights. कुछ कस्टमर इंसाइट में आप देखेंगे कि क्या हो रहा है, यहाँ पे कस्टमर का प्रोफाइल आ रहा है। तो बेसिकली, आ, ये प्रोफाइल क्या है कि यहाँ पे ये पता चल रहा है कि, आ, कोई बड़ा यूज़ कर रहा है, बच्चा यूज़ कर रहा है, क्या है, किस तरीके से है। द फर्स्ट इज हु। तो हु को समझने से पहले इस ग्राफ के ना बेसिक्स समझ लेते हैं। तो बेसिक्स में क्या है पहले कि जो भी ग्रीन है 4 टू 5 स्टार वो ग्रीन कलर में है और 1 टू 3 हमारे रेड कलर में, ठीक है। तो वाई एक्सिस पे हमारे नंबर ऑफ रेटिंग्स हैं और एक्स एक्सिस पे हमारे वो कौन यूज कर रहा है या किसके लिए ये प्रोडक्ट खरीदा गया है, ठीक है। तो अब आप देखोगे कि किड्स के लिए सबसे ज़्यादा ये प्रोडक्ट खरीदा जा रहा है। उसके बाद सन वर्ड को यूज़ किया है, बहुत लोग अपने बेटे के लिए खरीद रहे हैं, फिर अपनी बेटियों के लिए खरीद रहे हैं, दोस्त के लिए खरीद रहे हैं, हस्बैंड के लिए खरीद रहे हैं। तो इससे ये पता चलता है कि आप इस टाइप का जो कीवर्ड है वो अपनी लिस्टिंग में यूज कर सकते हैं। तो लेट सपोज, तो आप किड वर्ड को अपनी लिस्टिंग्स में यूज कर सकते हैं, जैसे 1 litre water bottle for kids, ठीक है। व्हेन ये कब यूज कर रहे हैं, तो एवरी डे, कुछ लोग एवरी डे डेली यूज। तो आप ये देख सकते हैं कि आप ये लिख सकते हैं for daily use, water bottle for daily use या एवरी डे यूज। तो इस तरीके के कीवर्ड्स भी आप अपनी लिस्टिंग में यूज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज वेयर। तो आप वेयर देखेंगे कि जैसे मैंने बताया लोकेशन पता चल गई है, ऑफिस में यूज हो रहा है, स्कूल में हो रहा है एंड जिम में यूज हो रहा है। तो इस तरीके से ये चीज़ें यूज हो रही हैं, ठीक है। तो आप इन कीवर्ड्स को भी ले सकते हैं। जैसे जब हमने लिस्टिंग ऑप्टिमाइज की थी तो हमने ऑफिस और जिम कीवर्ड को लिया था, तो आप स्कूल वर्ड को भी ले सकते हैं, राइट। कहाँ पे यूज हो रहा है, ट्रैवलिंग यूज हो रहा है, ड्रिंक, गिफ्ट्स है, तो इस तरीके से चीज़ें यूज हो रहा है, ठीक है। तो दिस इज द थिंग। इसके अलावा आप इन सभी इंसाइट्स की रिपोर्ट जो है ये यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं एंड मोर इंसाइट पे क्लिक करने पे आपको और भी डेटा मिल जाता है who, where, when and what का। तो what is the relation between customer who use the product and the reviewer, किसने प्रोडक्ट खरीदा है और रिव्यू के जिसने दिया है उसका क्या रिलेशन है। तो इस तरीके से आपको और भी डेटा मिल जाएगा कि खरीदने वाला का जो रिलेशन है वो अपने बच्चे के लिए उसने खरीदा है, बेटे के लिए खरीदा है, माँ के लिए खरीदा है। तो इस तरीके से ये चीज़ें आप देख सकते हैं, ठीक है। ये स्टैटिस्टिक्स है। इसके बाद आप ट्रेंड देख सकते हैं। अगर आपको ट्रेंड देखना है कि स्टूडेंट्स का ट्रेंड डिक्लाइन पे है लेकिन डेस्क का ट्रेंड ऊपर जा रहा है, तो दिस इज द डेटा।
टेबुलर फॉर्म में देखना है तो इस तरीके से आप टेबुलर फॉर्म में देख सकते हैं। Okay, now coming back to the reports. इसके बाद आप नीचे आएंगे तो अभी हमने जो ये देखा ये कस्टमर प्रोफाइल है, इसके बाद है यूजेस सिनेरियो। तो यूजेस सिनेरियो में आप देखोगे कि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आती है कि यूज़ कैसे हो रहा है। तो अब देखिए जैसे जिम में यूज़ हो रहा है लेकिन कैप ब्रोक वाइल वॉशिंग, तो धोते वक्त कैप टूट गई, वर्कआउट और जिम गोअर्स के लिए अच्छा है, डेली के लिए जो लिखा है not good to carry around for daily use, इस तरीके। स्कूल के डेस्क से गिर गई तो suitable for school going children. तो जो भी फीडबैक्स या रिव्यूज़ हैं उसके बेसिस पे इस बॉटल का क्या क्या यूज़ हो सकता है वो जो कस्टमर्स ने लिखा है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है। तो जो कस्टमर इन्फॉर्मेशन दे रहा है उससे बेस्ट इन्फॉर्मेशन तो हो ही नहीं सकती अपने लिस्टिंग को ऑप्टिमाइज करने के लिए। तो use these information in your listings. The next is customer sentiment. अब आपको यहाँ पे दिखेगा कि कस्टमर का सेंटिमेंट कैसा है। जैसे नेगेटिव फीडबैक, क्वालिटी को लेकर नेगेटिव फीडबैक आया है, क्या आया है कि आ, स्टील लेयर रिमूव हो रही है, जो ऊपर का कोटिंग थी जब हमने देखी थी बहुत जगह से वो है, कलर फेड हो रहा है, तो इस तरीके का है, ड्यूरेबिलिटी आसानी से टूट जाती है, तो इस तरीके से। तो अगर आप देख रहे हैं कि तेईस परसेंट लोग इसको नेगेटिव बोल रहे हैं कि इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, पेंट बाहर आ रहा है, स्क्रैचेस आ रहे हैं, तो अब अगर आप बॉटल लॉन्च करना चाहते हैं तो you know that कि इन चारों प्रोडक्ट में ना ये बहुत बड़ी इशू है विच इज़ अ क्वालिटी. तो आप एक अच्छा क्वालिटी का प्रोडक्ट लॉन्च कर सकते हैं, ठीक है। स्मेल एक अलग इशू है, तो इसको आप आ, अपने बॉटल में कुछ भी इम्प्रोवाइज कर सकते हैं, अपना जो नया प्रोडक्ट लॉन्च करना चाह रहे हैं वो उसमें आप इम्प्रोवाइज कर सकते हैं, ठीक है। पॉजिटिव फीडबैक, पॉजिटिव क्या है, प्रीमियम फील आता है, क्वालिटी बेटर है, ड्यूरेबिलिटी, नॉन लीकिंग फीचर्स, तो कुछ लोग क्वालिटी को अप्रिशिएट भी कर रहे हैं। Then you have to figure it out कि क्या चीज़ है। अब जैसे किसी ने लिखा है कि वाइड माउथ होने की वजह से ईजिली क्लीन हो जाती है, राइट। तो you have to figure it out कि क्या अच्छी चीज़ें आपको अपने प्रोडक्ट में डालने हैं और क्या नेगेटिव चीज़ें हैं जिनको आपको अवॉइड करना है, राइट। तो यहाँ से आपको नेगेटिव एंड नीचे आपको पॉजिटिव दोनों टाइप के सेंटिमेंट्स आपको मिल जाएंगे। तो कस्टमर सेंटिमेंट हो चुका है। नेक्स्ट इज बायर मोटिवेशन. तो बायर मोटिवेशन में आप देखोगे कि बायर खरीद क्यों रहा है, this is the actually the selling point कि वो खरीद क्यों रहा है। तो इनको आप डेफिनेटली अपनी लिस्टिंग में डालिए just to optimize it further. तो ये इनके बायर मोटिवेशन के पॉइंट्स हैं एंड इस तरीके से रीजन दिए हैं लोगों ने, तो आप इन्हीं रीजंस को एम्बेड कर सकते हैं अपनी लिस्टिंग में। नेक्स्ट इज कस्टमर एक्सपेक्टेशन. लोग कस्टमर एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं, क्वालिटी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन क्या वो मीट हो रही है? नहीं, वो मीट नहीं हो रही है। तो तीस परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको लगता है कि जो उन्होंने पे किया है उसके अकॉर्डिंग उनकी जो नीड है वो मेट नहीं हो रही है। तो इस तरीके से आप एक ये सेंटिमेंट एनालाइज कर सकते हैं, कस्टमर का इंसाइट देख सकते हैं कि क्या इन चारों ब्रांड ने जो कि टॉप सेलर बन के बैठे हुए हैं अमेजोन पे, बट स्टिल वहाँ पे उनके क्या प्रॉज हैं क्या कॉन्स हैं, एंड इनके बेसिस पे, एनालिसिस के बेसिस पे आप अपने डिटेल्स को, आ, अपने प्रोडक्ट्स को फर्दर इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। The next is competitive analysis. तो कॉम्पिटिटिव एनालिसिस में आप देखेंगे कि चारों प्रोडक्ट हमारे बैक टू बैक लग के आ गए हैं, ब्रांड पता चल रहा है, एसिन है, प्राइस है, एंड रेटिंग्स reviews हैं, कस्टमर का प्रोफाइल आपको पता चल जाएगा कि भाई किड के लिए जैसे वही था जो हमारा हु when where what जो हमारा कस्टमर प्रोफाइल था, तो किड 31%, हमारा जो सेलो है वो 50% लोग खरीद रहे हैं, बोल्ड फिट 23% एंड मिल्टन 50%। तो इस तरीके से यहाँ पे मदर्स के लिए है, सन्स के लिए है, तो इस तरीके से ये चीज़ है। तो मेरा कहने का मतलब यहाँ पे क्या है, जब लोग kid, mother, son, father, husband लिख रहे हैं तो आपको ना एक यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट इंसाइट ये मिल जाता है कि लेट्स सपोज फादर्स डे आ रहा है और आप जिस प्रोडक्ट को लॉन्च करने की सोच रहे हैं या जिस कैटेगरी में आप डील करने की सोच रहे हैं, अगर वहाँ पे आपको ये सेंटिमेंट मिलता है कि लोग फादर के लिए बहुत खरीद रहे हैं, इसका मतलब यह है कि आप फादर्स डे पे बहुत बड़ी आ, सेल कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अपने प्रोडक्ट्स बेच सकते हैं। तो you have to use those things in your listing की गिफ्ट फॉर फादर्स या फादर डे गिफ्ट। तो try to use these kind of sentiment. तो ये इनसाइट्स निकालनी है। एक चीज़ समझनी होगी, टूल्स हमें बहुत सारा डेटा देते हैं, लेकिन उस डेटा को हम कितनी समझदारी के साथ अपनी लिस्टिंग में डालेंगे या डाल सकते हैं, वो ही हमें बाकी सेलर से अलग करता है और उनसे ज़्यादा एज हमें देता है। ठीक है, great. Next is when. Obviously हम देख चुके हैं कौन कब कहाँ यूज़ कर रहा है, तो उस हिसाब से बॉटल्स का आपको यूज़ दिख जाएगा, तो आप इनको यूज़ कर सकते हैं। School, office, bottom floor, gym, table, तो इस तरीके से ये जो कीवर्ड्स हैं लोकेशन बेस्ड, इनको आप अपनी लिस्टिंग्स में डाल सकते हैं। And what coworking space, travelling, तो इस तरीके की चीज़ें आप उसमें डाल सकते हैं। ठीक है, कस्टमर सेंटिमेंट्स, पॉजिटिव, नेगेटिव्स। तो अब यहाँ पे आपको चारों ब्रांड के प्रोज एंड कॉन्स एक साथ दिख रहे हैं, चारों टाइप के प्रोडक्ट के। आप देख सकते हैं कि डिज़ाइन के आ, मामले में बोल्ड फिट क्वालिटी में बेटर दिख रहा है, डिज़ाइन में हमारा सोलारा बेटर दिख रहा है। तो इस तरीके से आप ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। ठीक है, बायर्स मोटिवेशन, तो इस तरीके से आपको बाकी डेटा मिल जाएगा, and similarly for customer expectation. तो इस तरीके से आप पूरा कॉम्पिटिटिव एनालिसिस भी देख सकते हैं। Okay, the next is reviews. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सभी रिव्यूज दिए गए हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा क्या-क्या टॉपिक्स इसमें कवर हुए हैं, तो जिम की बात हुई है तो आप देखेंगे जिम नाम का यहाँ पे कीवर्ड है, तो ये टैग्स आपको बता देंगे कौन-कौन से कीवर्ड इस रिव्यू में यूज़ हुए हैं। तो इस तरीके से आप चाहें तो सभी रिव्यूज़ देख सकते हैं। ये 181 पेजेस से भी आगे है, तो you want to go ahead you can read those, क्योंकि अ, इतने सारे पढ़ना आसान काम नहीं है। तो ऑब्वियसली I would suggest कि हमें ऑलरेडी काफ़ी डेटा एक समराइज्ड फॉर्म में मिल चुका है, तो I will definitely use that as well. But tool की अच्छी बात यह है कि ये आपको डिटेल रिव्यू भी दिखा रहा है। ये था complete process of Shulex AI। अगर आपका कोई सवाल है या मैंने कुछ मिस कर दिया है तो वो आप कमेंट्स में लिखकर पूछ सकते हैं। मेरा सजेशन है कि आप इस टूल को डेफिनेटली ट्राई करें एंड Exclusive 20% Discount जरूर अवेल करें for paid version. Discount link description में दिया हुआ है। ये ai tool अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट में जरूर बताना and like the video to support Amazing Marketer. And finally keep selling, keep smiling.